हेलो फ्रेंड्स कैसे हैं आप सब होफ आप सब ठीक होंगे अपना ख्याल रख रहे होंगे गर्मी बहुत पड़ रही है तो ऐसे मैं आप लोग भी पानी पीते रहा करिये कई राजियों में अभी लू चल रही है लू लगने के कारण कहीं तरह की परेसानिया खड़ी हो रही है तो हमें इससे स्वावधन रहने की जरूरत होती है और नौतपा तो अब सुरू हो गया है और नौ दिन तक रहेगा तो जैसा कि इस समय हमें अपना ख्याल रखने की बहुत जरूरत है इसी तरह हमें इन बे जुबान पक्सियों का भी ध्यान रखना चाहिए क्योंकि इन गर्मी पड़ रही है तो यह लोग बारिश नहीं होती तो इनको बाहर पानी नहीं मिल पाता है और तो इसलिए हमें पक्सियों के लिए पानी का इंतजाम करना चाहिए और इस समय हमें हो सके तो हमें कुछ पेड़ लगाने चाहिए जिससे कि हम यह लोग उसमें क्योंकि ध रहने के लिए कुछ जगें स्कम पड़ गई है, सब जगें बिल्डिंग्स पंती जा रही है, तो हम लोगों को एक वो करना चाहिए, सबको एक एक पेड़ लगाएं, तो गर्वियों में उससे टेम्प्रेचर भी ठीक रहेगा, जिस तरह से हम लोग अपने बर्थडे, पे, केक, कपड़े और गिप्ट में इतना खड़चा करते हैं, उससे तो अगर हम लोग एक एक पेड़ लगाएं तो इन पक्षियों को और उसमें क्यों न एक एक इनके लिए घोंसला लटका दें, तो इससे क्या है कि इन बेजुबान पक्षियों को भी इतना रहत मिलेगी, क्योंकि जब से ग्रीनरी खतम हो गई है, तो पक्षियों को भी वो होती है, तो इने रहने के लिए कुछ मिलता नहीं है, तो हमें इनके लिए कुछ करना चाहिए, प्योंकि ये तो किसी से कुछ कह नहीं सकते हैं, तो हमें इनके लिए, अभी हो सके इनके लिए, हमें पानी जरूर रखिए अभी, जिस तरह इतनी गर्मी पड़ रही है, कुछ दिन पहले अभी मैं, मैंने एक आर्टिकल पड़ा था, तो उसमें लिखा हुआ था, एक आइडिया दिया हुआ था, कि जो हम, कोकोनट वाटर तो हर जगे मिलता है, तो कोकोनट, जब हम कोकोनट वाटर पीते हैं, तो उसको हम अगर बीच से काट लें, और उसे पेड़ों पे लटका दें, तो इन लोगों के बड़िया पक्षियों के लिए घोसले तयार हो सकते हैं, तो क्यों न अगर हम कुछ पैसे दे के नारियल पानी वाले से, उसके अगर बीच में से एक कट लगा लें, तो उसका बड़िया घोसला वो बना के दे सकता है, तो इन लोगों के रहने के लिए पक्षियों के लिए एक घोसला तयार हो जाएगा, तो पेड़ पही लोग, उ तो बच्चे उनके पास भी करने के लिए कुछ नहीं होता है, तो बच्चे मोबाइल या टीवी पे बिजी रहते हैं, तो उनको कुछ ऐसे वर्क है जिसमें कि वो कार्ड़ बोर्ड से चड़ियों के लिए गोसला बना सकते हैं, और उसे अपनी बालकनी में या बाहर रख तो वो भी इन लोग इन बे जुबान पक्षियों के लिए काफी अच्छा आराम रहेगा उनको, तो इस तरह से हमें इनका ख्याल रखना चाहिए, तो मैं तो इनके लिए पानी रखती हूँ और रोज इनके लिए खाने के लिए बाजरा रखती हूँ, तो ऐसे ही आप आखके लिए। झाल झाल झाल